सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello student, the perfect classes में आप सभी का स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की worksheet नंबर टू डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। class 8 की worksheet है, सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स, 8 अप्रैल 2021 की worksheet है। नेम ऑफ स्टूडेंट लिख लेंगे, नेम ऑफ क्लास टीचर लिख लेंगे। टॉपिक है representation of rational numbers on the number line. तो स्टार्ट करेंगे worksheet. Let's give answer to following question while viewing a scale. अब इसमें एक स्केल को दिखाया गया, ठीक है, और क्वेश्चन पूछे गए हैं। एक स्केल लिखा हुआ है, इसमें यहाँ वन लिखा हुआ है, यहाँ टू लिखा हुआ है। अब वन से टू के बीच में बच्चों यहाँ पर देखिए ये one two three four five six seven eight nine, nine points दिए हुए हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, अगर वन के बाद ये जो बहुत, जो बहुत छोटी सी लाइन है, अब हम इन्हें जूम करके देखना पड़ेगा, लेकिन स्केल में आप लोग देख सकते हैं वहां पर क्या होता है, वो माप 1.1 होता है, फिर उससे आगे वाली लाइन का 1.2, फिर 1.3, 1.4, 1.5, 1.6, 1.7, 1.8, 1.9, तब आता है 2, ठीक है। मतलब यहाँ 1 यहाँ 2, इतनी सी दूरी के बीच में 9 पॉइंट्स होते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो अब आगे देखते हैं क्या करना है हमें। What all numbers are there on a scale, write all the numbers. कितने नंबर्स होते हैं स्केल पर वो हमें लिखने हैं। On a scale between number 1 and 2 there are 9 marking, 9 mark होते हैं बच्चों। How can we write these numbers, हम इन नंबर को कैसे लिख सकते हैं? तो देखिए रैशनल नंबर में, डेसिमल नंबर में भी लिख सकते हैं हम इन्हें, और इसमें भी, ठीक है। ये तो दशमलव संख्या बोला जाता है इन्हें तो बच्चों, और ये जो ऊपर बटे में लिखी हुई है भिन्न में, इन्हें क्या बोला जाता है, परिमेय संख्या बोला जाता है, ठीक है, भिन्न भी बोल देते हैं इन्हें हम। अब क्या करेंगे बच्चों हम कि देखिए 1 से हम यहाँ स्टार्ट करते हैं तो 1.1 आएगा, 2 3 4 5 6 7 8 9 पॉइंट होते हैं बच्चों 2 तक पहुंचने के लिए बीच में, ठीक है। 1.1 आएगा, 1.2। अब देखिए 1.1 का मतलब 11/10 कैसे होता है, देखिए 1.1, लेकिन जब देखिए हमें इसमें से पॉइंट हटाना हो तो हम इसके नीचे 1 लगा देंगे, और इसके बाद जितने अंक हैं इसके बाद एक ही डिजिट है ना, ओनली 1, तो उतनी 0 लगा देंगे, तो ये आ जाता है बच्चों 11/10। समझ आ गया आपको? एक और करके दिखा देती हूँ। ये देखिए 1.2 है, ठीक है। अब हम इसे, अब हमें इसे भिन्न में बदलना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, पॉइंट हटाने के लिए यहाँ पर 1 लगाना पड़ता है हमें नीचे, और इसके बाद जितनी डिजिट होती हैं, अभी तो एक ही है तो हम एक ज़ीरो लगा देंगे, अगर दो होती तो दो ज़ीरो लगा देते। तो क्या आ जाएगी बच्चों संख्या 12/10, तो ऐसी आ रही है ना। 1.3 को करेंगे तो 13/10 आ जाएगी, ठीक है, 13/10। 1.4 को करेंगे 14/10, ऐसी आ जाएंगी ये। तो बच्चे यहाँ पर हमसे बोला हुआ भी ये देखिए, ये करने के लिए फर्स्ट मार्क जो है इलेवन अपॉन टेन है, सेकंड ट्वेल्व अपॉन टेन है, थर्ड थर्टीन अपॉन टेन है। अब हमें फोर्थ निकालना है, ऐसे निकाल लेंगे हम सारे। फोर्थ हो जाएगा फोर्टीन अपॉन टेन, ठीक है। इसका मतलब यही होता है, आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं और आप इसे बच्चों ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। और फिफ्थ मार्क कौन सा हो जाएगा, स्केल का हम निकाल रहे हैं तो fifteen upon ten, six mark हो जाएगा sixteen upon ten, seventh mark हो जाएगा seventeen upon ten, eighth mark हो जाएगा eighteen upon ten. Okay students, तो ये ऐसे हो जाएंगे, ठीक है। इसका मतलब ये, अब देखिए यहाँ पर हमें एक टेबल और दी हुई है। अब हमें प्रेजेंट करना है किसको, रेशनल नंबर को नंबर लाइन पर। तो देखिए यहाँ पर तो हमें नंबर दिए हुए हैं बच्चों, ठीक है। एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ है हमें 1.7 को। देखिए अब 1.7 को हमने देखिए यहाँ किया तो पॉइंट के नीचे हमने 1 लगा दिया, पॉइंट हट गया, फिर एक डिजिट है तो 10 आ गया, तो कितना आ गया, ये आ गया ना, ठीक है। किसके बीच में आएगा ये, अब देखिए 1.7 और 10 के बीच की बात चल रही है, तो ये किसके, 1 और 2 के बीच में आएगा, क्योंकि 1 फिर 1.1, 1.2 ऐसे ही तो था स्केल पर, ठीक है। 1.9 तक था, फिर उसके बाद 2 आता था, तो ये क्या है, ये कितना है 1.7 होगा ना ये, तो ये 1 और 2 के बीच में आएगा। ऐसे ही हमें बाकी निकालने हैं। 3.3 के लिए तैंतीस बटे दस लिख देंगे, थर्टी थ्री अपॉन टेन, ये किसके बीच में आएगा, ये 3 एंड 4 के बीच में आएगा। फिर 2.8 निकालने के लिए हम क्या करेंगे, 2.8 निकालने के लिए हम ऐसे ही निकाल के देख लेंगे, ये हटाने के लिए 1 लगाएंगे फिर 0 लगाएंगे, तो कितना हो गया बच्चों, ये ट्वेंटी एट अपॉन टेन हो गया, तो वो हमने लिख दिया। अब ये किसके बीच में है, 2.8, 2 और 3 के बीच में होगा ना, तो बिटवीन 2 एंड 3 लिख देंगे। ऐसे ही 4.3 किसके बीच में होगा, 4 एंड 5 के बीच में होगा। इसे कैसे कर लेंगे, इसे भी ऐसे ही कर लेंगे, 4.5 पॉइंट हटाने के लिए 1 लगा दिया, फिर 0, तो कितना आ गया 43 है सॉरी, तो कितना आ गया 43 अपॉन टेन आ गया बच्चों, ठीक है। तो ये हो गया। अब हमें क्या करना है और बच्चों इसमें जैसे ये स्केल में दिखाया हुआ 1 से 2 तक, तो आपको ऐसे ही एक लाइन लेनी है, ठीक है। ऐसी एक लाइन बनानी है, ऐसी टेबल बनाकर जब आप करेंगे नोटबुक में, और फिर उसके बाद क्या करना है बच्चों आपको, कि आपको फिर इस वाली लाइन में कहाँ से कहाँ तक का दिखाना, 3 से, देखिए जैसे यहाँ पर 3 है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा बच्चों, 3.1 हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा 3.2 हो जाएगा, यहाँ पर 3.3 हो जाएगा, यहाँ पर 3.4 हो जाएगा, यहाँ पर 3.5 हो जाएगा। ऐसे ही आगे तक आप 4 तक बना देना, ओके। ऐसे ही इसमें करना है आपको, क्या करेंगे इसमें आप 2 से स्टार्ट करेंगे, 2.1, 2.2, 2.3, टू पॉइंट फोर, ऐसे ही करते जाना, ठीक है। बस ऐसे आपको थ्री तक दिखा देना है। ऐसे ही इसमें करेंगे, फोर से स्टार्ट करेंगे, फिर four point one, four point two, four point three, four point four, ऐसी टेबल बनाना जो ये पूरा आ जाए। ऐसी करते करते आपको फाइव तक बना देनी है। ओके स्टूडेंट, जैसे ही आपको ऊपर एग्जाम्पल में दिखाई हुई है ऐसे बना देना आप लोग, ठीक है स्टूडेंट्स। ये आपकी worksheet सॉल्व हो गई। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.